वरीगूर्ट बॉर्णिग गाइस माइनिमी संदीप कुमार एंड वलकम टू माई चैनल डीजी संदीप गाईस आज हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप اपने और यूटुप को ग relief कर सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरह से आप अपना न्यूट्यूब चनल गेट कर सकते हैं तो इस वीडियो को आँ तक देखिए और अगर आप मेरे चनल पर नए हैं मेरे वीडियो से पहली वार देख रहे हैं तो मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लें साथ साथ बैल बटन कोई प्रैस कर लें जिससे कि जब में मैं कोई नहीं वीडियो लेकर आउं तो उसका नौटिफिकिशन आपको मिल जाए योटूब पर new चैनल कर अगर पूरेट करना चाहते हैं उसके लिए आपको क्या करना है में स्विर्वाइय सैवाक को बлаг इन सबसे पहले आपको अपनी इस एईजोई लॉगिन करना है यह ऑद अग्वरती से लॉगिन मेनेज करते हैं अपने Gmail account को मेंज करते हैं Google account को मेंज करते हैं आपको क्लिक करना है यह जी से क्लिक करेंगे यहाँ पे आपकेक option मिलेगा creative channel creative channel पर आपको click कर देना जैसे आप्षाइच है helpless option मिल जाएगा अपने चैनल का नाम जो है क्रेट करने का option अगर आपके पास multiple channels already है same email id पर तो आपको जो है अपने number of channels पर options है वहाँ पर क्लिक करना है वहाँ पर आपको option मिलेगा new channel create करने का क्योंकि यहाँ पर मेरा कोई channel नहीं है तो यहाँ पर direct मुझे जो है new channel create करने के लिए बोला जा रहा है अब यहाँ पर मैं अपना जो new channel है उसका नेम जो है डाल देता हूं जैसे की डिजिटल संदीप यह न्यूचनल का मेरा नाम है यहाँ पर मैं upload कर देता हूं picture को मेरी profile picture जो है यहाँ प्रोफाइड हो जाएगी तो यहां जैसे में इस ले लेता हूं अपनी यह कुछ photos है इन में से मैं एक प्च ले लेता हूं कि मैं इस फोटो को ले लेता हूं जैसे ही मैं इस फोटो के लेता हूं तो इसमें करने का ऑप्शन मिलेगा इसको क्रॉप कर लेजिए और यह आपकी जो है प्रोफाइल पिक्चर एड़ हो चुकी है डिजिटल संदीप नाम से आपका जो चैनल है वह आपके जो है क्रेट हो जाएगा जैसे ही मैंने क्रेट चै चैनल यूट्यूब पर क्रेट हो चुका है फ्रेंड्स यह न्यू चैनल क्रेट हो चुका है और यहां पर मैं इसको कस्टमाइज कर सकता हूं कस्टमाइज करने के लिए मैंने क्लिक किया है कस्टमाइज चैनल पर कर दीजिए और यहां पर आपको एक अप्शन लिगा ब्रांडिंग का और डी मैंने प्रोफाइल पिक्चर एड कर चुका हूं यहां पर मैं उसके इसमें जो है बैनर इमेज अप्लोड कर देता हूं बैनर का जो इमेज का साइज है वो होना चाहिए तो जीरो फॉर एट इंटू लेवन फिफ्टी टू पिक्सल और इसका जो टोटल साइज है चैंब से कम होना चाहिए इसको अप्लोड कर दिए यहां पर तो आपका जो बैनर है वो भी एड हो जाएगा कि करना चाहते हैं कर दीजी मैं आपको दिखा जाता हूं कैसे होता है ए इए विसमें अधोर अधे तक कि बारान है नहीं तो दॉसटो के कुई देख लिए तकमुल होगा भूलों तो इसमेंसे देख लिए कुछी कल दीते हैं यह तोड़ा छोट यह चोटा है कि इसको के असे करके हम दूसरा यह क्रीड लेते हैं इमेज को और यहां पे तो नहीं है आप डाउन वोट पे देख लेते हैं और यहां से देख लेते हैं कोई इसमें से ले लेते हैं for example तो जैसे आप क्लिक करेंगे इस थरह से एड हो जाएगी आपकी इमेज और यहां पे अपने चैनल के अनुसार आप जो है इमेज को अफलोड कर देंगे अब जो है चैनल का बैनर इमेज एड हो चुकी है अब यहां पे basic info डाल दीजिए सबसे पहले अपने चैनल का नेम आपने ओर डाला हुआ है आप यह चैनल का description डाल दीजिए कि आपका purpose क्या है चैनल create करने का और इसके नीचे आपका जो है चैनल का URL दिया हुआ है यह URL है और यहां पर अपना email ID दाल दीजिए contact email ID यह डालने के बाद जो है आप अपने चैनल को view कर सकते हो यह view करने का option है और यह आपको चैनल जो है पसंद आई होगी और पसंद आई है तो जो है लाइक कर देना साथ साथ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी कर लीजिए thanks for watching my videos have a nice day bye bye